हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति और स्वागत है आपकी अपनी किचन pratyansh kitchen में। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बेसन की बहुत ही स्वादिष्ट बर्फ़ी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी है फ्रेंड्स। और स्क्रीन पे आप देख सकते हैं ये जो हमने बेसन की बर्फ़ी बनाई है कितना ज़्यादा क्रंची दिख रहा है ये, और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट भी है और थोड़े दानेदार भी हैं। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। देख सकते हैं इसका टेक्सचर आप, ये बिल्कुल भी मतलब आप सोच नहीं सकते कि आपने इसे बेसन से बनाया है, इतना ये मज़ेदार ये बेसन की बर्फ़ी बनती है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा मेरे कहने पे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। तो चलिए इसे हम फटाफट बना लेते हैं। तो मैंने बेसन भुनने के लिए मैंने यहाँ पे आधा कप घी लिया है। घी में ही मिठाइयों का जो टेस्ट है वो निकल के आता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी। अगर आपके पास घी नहीं है तो आप यहाँ पर वनस्पति घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और जब घी मेल्ट हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे बेसन। यहाँ पे आप मोटा पतला कोई भी बेसन यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने डेढ़ कप बेसन लिया है, आधा कप घी और डेढ़ कप मैंने बेसन लिया है। और इन दोनों चीज़ों को डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। और यहाँ पे गैस की फ्लेम आप लो टू मीडियम रखिएगा, हाई फ्लेम पे बिल्कुल ना भुने, नहीं तो जो बेसन है वो कच्चे रह जाएंगे और टेस्ट भी बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स, इसे आप लो या फिर मीडियम आंच पे ही इसकी भुनाई करें। जैसे जैसे ये हमारे बेसन जो है भुनेंगे वैसे वैसे अपने घी को ये रिलीज़ करता है। तो देखिए यहाँ पे मुझे भूनते हुए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और ये काफ़ी अभी अच्छे से नहीं भुना है, लेकिन फिर भी भुन रहा है धीरे धीरे। अब ये अपने घी को रिलीज़ करना स्टार्ट कर दिया है, देख सकते हैं आप। तो इसे हम इसकी भुनाई जो है बेसन की अच्छे से करेंगे। और देख सकते हैं ये जो बेसन है वो कलर भी चेंज कर दिया है अपना, और यहाँ पे जो बेसन है घी अच्छे से रिलीज़ कर दिया है, देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से बेसन भुन चुका है। तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे फ्रेंड्स, अगर आप बेसन को जो बेसन की बर्फ़ी वो दानेदार बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप सूजी ऐड करें। अगर दानेदार नहीं चाहिए, आपको सॉफ्ट चाहिए बेसन की बर्फ़ी, तो सूजी को आप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने टू टेबल स्पून डाला है बारीक सूजी, और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। आप चाहें तो सूजी को स्टार्ट में भी डाल सकते हैं, मैंने एंड में डाला है, और आप स्टार्ट में भी डाल सकते हैं इसे। इससे कोई भी डिफरेंस नहीं आएगी बर्फ़ी बेसन की बर्फ़ी में। तो इसे भी हम डाल के अच्छे से भून लेंगे। और देख सकते हैं जो हमारा ये बेसन है, सूजी, बेसन के साथ सूजी जो है अच्छे से भून चुकी है, कलर भी बहुत बेहतरीन आ चुका है और ये बर्फ़ी बनाने के लिए रेडी हो चुका है। उससे पहले हम यहाँ पे डालेंगे शुगर यानी कि चीनी। यहाँ पे मैंने देसी चीनी का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो यहाँ पे पिसी हुई चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे हम डाल देंगे। रखने से थोड़े से इसमें गुठलियाँ पड़ गई हैं, लेकिन इस स्पैचुला से हम प्रेस करके सारे जो गुठलियाँ हैं उसे हम फोड़ देंगे इसी में। और इसे भी हम बेसन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कुछ देर इसे पकाएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देखेंगे कि ये लड्डू बनाने के भी शेप में आ चुका है, देख सकते हैं। तो इसका आप लड्डू भी यहाँ पे बना सकते हैं गैस की फ्लेम को ऑफ करके। ये बिल्कुल लड्डू बना सकते हैं इसका। अगर लड्डू नहीं बनाना चाहते तो मेरी तरफ बर्फ़ी बना सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा घी हमें कम लग रहा है, तो यहाँ पे मैंने दो छोटे चम्मच मैंने यहाँ पे घी ऐड किया है, देख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे घी ऐड करके थोड़ा सा इसे मिक्स कर दिया कि थोड़ा इसमें बाइंडिंग आ जाए और अच्छे से बर्फ़ी जमाने के लिए यहाँ पे आप घी थोड़ा और भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं ज़्यादा घी का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, देख सकते हैं आप। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद से गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और सबसे पहले आप केक टिन को रेडी कर लीजिएगा। मैं, मुझे ये स्टार्ट में बताना चाहिए पर मैं यहाँ पे एंड में बता रही हूँ, लेकिन आप पहले केक टिन को रेडी करिएगा, उसके बाद से भुनाई करना स्टार्ट करिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ बटर पेपर ले लिया है। बटर पेपर लगाने से ये होता है कि जो बर्फ़ी है वो जल्दी से निकल जाती है, ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता। तो मैंने इसके हिसाब से बराबर कट करके बटर पेपर को और लगा दिया है और इसमें जो हमने मिक्सचर तैयार किए हैं भून के बेसन वाला उसमें ऐड कर देंगे। उससे पहले हम यहाँ पे डाल देंगे कटे हुए पिस्ता। आप यहाँ पे बादाम पिस्ता कुछ भी ले सकते हैं जो कि आपके पास अवेलेबल हो। मैंने पिस्ता और बादाम दोनों कट के बारीक डाल दिया है ताकि देखने में ये अच्छा लगेगा। उसके बाद से मिक्सचर को डाल देंगे और अच्छे से स्पैचुला से प्रेस कर देंगे ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से सेट हो जाए और ये बाहर ना आए। जैसे निकालने पे होता है कि टूट जाएगा ये, तो अच्छे से आप प्रेस कर करके इसे दबाएं। देखिए स्पैचुला से पहले चारों तरफ फैला लें, उसके बाद से स्पैचुला से ही आप चारों तरफ अच्छे से प्रेस कर दें ताकि ये जब निकालते समय ये टूटे ना। तो इसे अच्छे से प्रेस करेंगे तो ये घी अपना रिलीज़ करेगा। देखेंगे कि अगर आपको लगे कि आपका मिक्सचर गीला है तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, फिर भी आपकी बर्फ़ी जो है अच्छे से जमेगी। तो इसे हम दो से तीन घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पे रख देंगे या फिर फ्रिज में भी आप रख सकते हैं। तो मैंने इसे दो से तीन घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दिया है रूम टेम्परेचर पे। और फ्रेंड्स देख देख सकते हैं आप दो से तीन घंटे बाद ये जो बर्फ़ी है बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुकी है। तो हम स्क्रैप कर लेंगे चाकू से चारों तरफ से ताकि ये ईजिली निकल जाए और इसे निकालने में परेशानी नहीं होगी, आराम से निकल जाएगा क्योंकि हमने इसे बटर पेपर डाला है, बिना थपथपाए भी ये निकल जाएगा। तो मैंने चारों तरफ से अपने सावधानी मतलब ये टूटे ना, तो मैंने चारों तरफ से ऐसे छुड़ा लिया है और इसे एक ट्रे में हम पलट देंगे। तो एक प्लेट या ट्रे कुछ भी ले सकते हैं आप। उसके बाद से हम पलट के इसे निकालेंगे, ईजिली निकल गया है, देख सकते हैं। और बटर पेपर जो हमने लगाया उसे हम निकाल देंगे। देखिए देख सकते हैं जो हमारी बर्फ़ी बनी एकदम परफेक्ट बनी है, दानेदार, खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रंच था इसमें। फ्रेंड्स आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम कट कर लेंगे, बड़ा छोटा साइज आप अपने अनुसार रख सकते हैं, छोटा चाहिए तो छोटा रख सकते हैं।
देख सकते हैं मैंने थोड़े से बड़े लंबे में इसमें कट किए हैं। आप चाहें तो स्क्वायर शेप में भी कट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स डेढ़ कप में इतने सारे बर्फ़ी बन के हमारे रेडी हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई तो like share and subscribe. Thank you for watching.